दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स हैं जो लेके जाने हैं अपने EXAMINATION HALL में और कितने से कितने बजे के बीच में कौन सी शिफ्ट को एंट्री अलाउड है EXAMINATION HALL के अंदर। दोस्तों, ऐसे बहुत से जनरल इंस्ट्रक्शंस हैं जो आपको फॉलो करने हैं। जब आपने अपना admit card डाउनलोड किया होगा, ssc cgl 2017 का TIER 1 का admit card जब आपने डाउनलोड किया होगा तो आपको वहां पर एक ऑप्शन आया होगा डाउनलोड जनरल इंस्ट्रक्शंस का। दोस्तों, अगर आपने वो जनरल इंस्ट्रक्शंस डाउनलोड नहीं करी हैं तो मैं आपसे कहूंगा कि नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया हुआ है, आप उस लिंक पर क्लिक कर लीजिए और वो जनरल इंस्ट्रक्शंस की जो फाइल है वो डाउनलोड हो जाएगी। दोस्तों, ये जो फाइल है ये इंग्लिश में भी है और हिंदी में भी है, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप ये जनरल इंस्ट्रक्शंस को जरूर पढ़ लीजिएगा। इसके जो दो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो मैं अभी आपको बता देता हूं इसी वीडियो में। दोस्तों, सबसे पहले देखते हैं कि आपको क्या चार चीजें ऐसी हैं, फोर इंपॉर्टेंट थिंग्स हैं, चार चीजें आपको लेके जानी ही जानी है अपने EXAMINATION HALL में। इनमें से आप कुछ भी नहीं छोड़ सकते हैं। ध्यान दीजिए दोस्तों, किसी भी हाल में आपको चार चीजें लेके जानी है। सबसे पहला है admit card. आपको अपना admit card लेके जाना है, किसी भी हाल में आप अपना admit card ले जाना मत भूलिएगा। दोस्तों, admit card के साथ आपको लेके जानी है तीन चीजें। देखिए आपको क्या क्या लेके जाना है admit card के साथ। दोस्तों, आपको अपनी दो कलर्ड फोटोग्राफ्स लेके जानी है, लेटेस्ट कलर्ड फोटोग्राफ्स लेके जानी है, three into three point five centimetre की दो कॉपी लेके जानी है आपको, दो अपनी कलर्ड फोटोग्राफ्स लेके जानी है। उसके साथ at least one photo identity proof in original with clear photograph example. और वो आइडेंटिटी प्रूफ क्या क्या हो सकता है, आधार कार्ड हो सकता है, ड्राइविंग लाइसेंस हो सकता है, वोटर आईडी कार्ड हो सकता है, पैन कार्ड हो सकता है। इनमें से कुछ भी आपको लेके जाना ही जाना है, ओरिजिनल कॉपी लेके जानी है। और तीसरे पॉइंट में वो लिखता है कि आपको इसी ओरिजिनल कॉपी की एक फोटो कॉपी भी लेके जानी है। मतलब आपको अपने साथ चार चीजें लेके जानी है, admit card, admit card के साथ दो अपनी लेटेस्ट कलर्ड फोटोग्राफ्स, उसके साथ एक आईडी प्रूफ ओरिजिनल कॉपी और उसी आईडी प्रूफ का फोटो कॉपी। अगर आप इनमें से कुछ भी भूल जाते हैं तो यहां पर लिखा हुआ है, if a candidate fails to bring the above documents he और she would not be admitted in the examination venue and his और हर candidature could be cancelled. मतलब अगर आप ये डॉक्यूमेंट्स नहीं लेके जाते हैं तो आपको EXAMINATION VENUE के अंदर जो है एंट्री नहीं मिलेगी। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि ये चारों चीजें आप याद से लेके जाइएगा। दोस्तों, इसके बाद इन्होंने इंस्ट्रक्शंस में मेंशन किया हुआ है कि किस टाइम से किस टाइम के बीच में ही आपको जो है एंट्री मिलेगी EXAMINATION VENUE के अंदर। मॉर्निंग शिफ्ट वाले बच्चों को सुबह साढ़े आठ से लेकर साढ़े नौ के बीच में, आफ्टरनून शिफ्ट वाले बच्चों को ग्यारह पैंतालीस से लेके बारह पैंतालीस के बीच में और इवनिंग शिफ्ट वाले बच्चों को दो पैंतालीस से लेके तीन पैंतालीस के बीच में। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि इसी टाइम स्लॉट के बीच में आप अपने एग्जामिनेशन सेंटर पहुंच जाइए और इससे लेट आप मत होइएगा। दोस्तों, बाकी जितनी इंस्ट्रक्शंस है अगर आप पढ़ना चाहें तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया हुआ है, उसको आप क्लिक कर लीजिए। उसके साथ आपकी इंस्ट्रक्शन की जो ये फाइल है वो डाउनलोड हो जाएगी। हिंदी में भी है, इंग्लिश में भी है, आप इसको पढ़ लीजिए और इन इंस्ट्रक्शंस को जरूर फॉलो करिएगा। ख्याल रखिए दोस्तों, पढ़ते रहिए। All the very best, God bless.